Morning student, today I am going to explain you nine chapter of English grammar. आज अपन इंग्लिश ग्रामर का नाइन चैप्टर पढ़ेंगे। नाइन चैप्टर का नेम है आर्टिकल्स। आर्टिकल्स होते हैं ए, एन और द। इन तीन वर्ड्स को अपन आर्टिकल्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Articles. Let us start. Insert article where necessary and rewrite the sentence. ये बोल रहा है सेंटेंस दिए, इसमें अब कहीं भी आर्टिकल नहीं लगा, मतलब ए, एन और द कहीं नहीं लगा। अब इसको आप दोबारा लिखो, बीच में आर्टिकल लगाओ और दोबारा लिखो। फर्स्ट लिखा है काउ इज यूजफुल एनिमल, ठीक है, इसको अपन दोबारा लिख देंगे cow is a useful animal. कहाँ लग जाएगा है? यूजफुल के आगे, ठीक है। आंट इज इंसेक्ट, तो an ant is a insect. Next है Chilka lake lies on eastern coast of Odisha. Chilka lake lies on the eastern coast of Odisha. Bible is holy book of Christian. Bible is the holy book of the Christian. He is wisest man in village. He is a wisest man in village. Lily is a beautiful flower. Lily is a beautiful flower. First वाले का मीन्स है कि काऊ है, गाय बहुत लाभदायक एनिमल है। सेकंड का मीन्स है कि चींटी एक इंसेक्ट है, कीड़ा है, ठीक है, छोटे छोटे कीड़े बोलते हैं। चिल्का लेक जो है वो उड़ीसा के ईस्ट के ईस्ट में है। कहाँ है? उड़ीसा के ईस्ट में। बाइबल जो है वो क्रिश्चियन की होली बुक है, ग्रंथ है। किसका ग्रंथ है? क्रिश्चियन लोगों का। और ये जो मैन है, ये जो व्यक्ति है, पूरे विलेज में सबसे ज़्यादा बुद्धिमान है। भाई मतलब होता है बुद्धिमान, ठीक है। लिली फ्लावर जो है बहुत ब्यूटीफुल है, मतलब बहुत सुंदर है। तो इसको मैंने दोबारा लिख लिया। इसमें इस तरह के आर्टिकल लिखे थे, इसमें मैंने आर्टिकल लिख के दोबारा लिख दिया, ठीक है। Article are used for noun, they tell whether a noun is definite और इनडेफिनेट। आर्टिकल जो है वो किसके लिए यूज होते हैं? नाउन के लिए यूज होते हैं। नाउन मतलब नेम ऑफ पर्सन, प्लेस और थिंग, और बताते हैं कि वो डेफिनेट है और इनडेफिनेट। डेफिनेट का मतलब होता है निश्चित और इनडेफिनेट का मतलब होता है अनिश्चित, ठीक है। Articles are three in number. Article तीन होते हैं, कौन कौन से? ए, एन और द, ठीक है। Article A N R are called indefinite article. Article A और एन जो है इनडेफिनेट आर्टिकल, मतलब निश्चित नहीं होते। The is called a definite article. The को अपन डेफिनेट बोलते हैं, निश्चित होते हैं। अपन देखें use of article a. Article A का यूज कैसे करते हैं? Article a is used before words and abbreviation that begin with a consonant a non vowel sound. For example a planet, a bird, a cloud, a university, a European etcetera. Article a जो है वो किसके, किसके, किस, किन वर्ड्स के पहले, किन शब्द के पहले यूज होता है? जो भी वर्ड किससे स्टार्ट हो, कॉन्सोनेंट की साउंड से स्टार्ट हो, जो वॉवेल नहीं हो। कॉन्सोनेंट मतलब होता है, देखो अपने पास इंग्लिश में छब्बीस अल्फ़ाबेट होते हैं, होते हैं अल्फ़ाबेट छब्बीस, उसमें से पांच के होते हैं वॉवेल। कौन कौन से? ए ई आई ओ यू। बाकी जो इक्कीस बचे वो क्या होते हैं? कॉन्सोनेंट। ऐसी हिंदी में स्वर और व्यंजन होते हैं जो मैंने आपको फर्स्ट चैप्टर में एक्सप्लेन किया था। स्वर कौन से होते हैं? आ से लेके आहा तक स्वर, और बाकी जो का से लेके ग्या से गाने तक होते हैं वो व्यंजन। अब यही बोल रहा है कि जिस भी शब्द का उच्चारण करने में अपन उसको बोलें, हमेशा स्टार्ट किससे हो, कॉन्सोनेंट वर्ड से स्टार्ट हो, या फिर अपन उसको उच्चारण करें तो किसका, किसकी आवाज़ निकले, व्यंजन की आवाज़ निकले, उसके संग हमेशा अपन क्या यूज़ करेंगे, ए यूज़ करेंगे, ठीक है। Note article a has been used for university and European too, thought they begin with a vowel. आपने देखा कि यूनिवर्सिटी और यूरोपियन शब्द जो है ये दोनों किस, किसके संग क्या यूज़ हुआ है, ए यूज़ हुआ है, जबकि ये यू और ई क्या है, वॉवेल है, है ना, किससे स्टार्ट हो रहे हैं, वॉवेल से, यू भी वॉवेल और ई भी वॉवेल है, फिर भी अपन ने उसमें ए लगाया, क्यों लगाया? In fact in speech their sound begin with U, so a has been used with them. उनकी जो साउंड है वो किससे स्टार्ट हो रही है, यू से, मतलब या आ रहा है, या से ना, यूनिवर्सिटी, यूरोपियन, इसमें ई साइलेंट है, इसमें यू लिखा है तो इसमें या की आवाज़ आ रही है, इसलिए अपन ने इसमें ए लगाया है, ठीक है। फिर आता है यूज ऑफ आर्टिकल एन। अब आर्टिकल एन का यूज़ कैसे करते हैं, कैसे उसका प्रयोग करते हैं। Article an is used before words and abbreviation beginning with a vowel sound, for example an igloo, an honest man, an hour, an M A student, an M B B S doctor etcetera. अब आर्टिकल एन जो है वो हमेशा किसके साथ होता है, उन वर्ड्स के साथ स्टार्ट होता है, यूज़ होता है जो वर्ड हमेशा किससे स्टार्ट हो, वॉवेल से स्टार्ट हो। किससे स्टार्ट हो, वॉवेल से, और जिनको बोलने में हमेशा किसकी साउंड निकले, वॉवेल की साउंड निकले, मतलब स्वर की आवाज़ निकले। For example an igloo, igloo में ई आ रहा है, स्वर आ रहा है, इसलिए अपन ने एन लगाया। An honest man, an hour. अब देखो ऑनेस्ट और आवर के संग अपन ने एन क्यों लगाया, note article an has been used with honest man and hour because H is silent and the word are spoken with a vowel sound. ये बोल रहा है कि अपन ये वर्ड जो है ये एच और एच, जो एच वर्ड होता है वो किसके साथ होता है, किसकी, जो वर्ड कैसा है, लेटर कैसा है, कॉन्सोनेंट है। कौन सा लेटर है, कॉन्सोनेंट। लेकिन इसमें जो एच है, एच लेटर है वो क्या है, साइलेंट है। साइलेंट मतलब उस वो अपन नहीं बोल रहे हैं, अपन ऐसे नहीं बोल रहे हैं, ऑनेस्ट नहीं बोल रहे हैं, क्या बोल रहे हैं, ऑनेस्ट। क्या बोल रहे हैं, ऑनेस्ट। एच नहीं लगा रहा है, आवर, ऑनेस्ट नहीं बोल रहे, ऑनेस्ट बोल रहे हैं। ऐसी इसमें हावर नहीं बोल रहे, क्या बोल रहे हैं, आवर। ऐसी इसमें एम ए स्टूडेंट और M B B S pronounce with किससे स्टार्ट हो रहा है, वॉवेल साउंड से। एम ए, एम, एम बोल रहे हैं, ए आ रहा है, इसलिए किसकी साउंड आएगी, वॉवेल की, इसीलिए इसमें क्या लगाया अपन ने, एन आर्टिकल लगाया। तो देखो आर्टिकल ए का यूज़ किसका होता है, जिसमें कौन की साउंड निकले, कॉन्सोनेंट की साउंड निकले, और आर्टिकल एन का यूज़ किसका होता है, जिसमें वॉवेल की साउंड निकले, ठीक है।
Know it. Article A N R N are used for noun but according to the vowel immediately following them. अब ये बोल रहा है कि ए और एन अपन यूज़ किसके सकते हैं? हमेशा नाउन के संग, लेकिन जो उनके संग वॉवेल होते हैं, जो वर्ड होती हैं, उन्हीं के साथ उसको यूज़ किया जाता है। ऐसा नहीं कि किसी के साथ भी किसी को यूज़ कर दें, ठीक है। जैसे a man, an honest man, इसमें अपन ने ओनली मैन लिखा है इसलिए अपन ने ए लगाया, इसमें बीच में ऑनेस्ट लगा दिया इसलिए इसमें क्या लगाया, एन लगाया, ठीक है। बीच में अपन ने वर्ड इसलिए ये यू अलग हो गया, इसलिए अपन इसको बोलते हैं इनडेफिनेट। यहाँ पे अपन ने सिर्फ ओनली मैन लिखा एक आदमी, यहाँ पे अपन लिखा ईमानदार आदमी। एन एग, क्या एक एग, एक अंडा, अ वाइट एग, अब इसमें मैंने वाइट लगा दिया इसलिए इसमें मैंने ए चेंज कर दिया, नहीं तो एन आता ना कि नहीं आता, लेकिन इसमें अपन ने ए लग, वाइट लगा दिया इसलिए ए लिखा। A pleader, an L L B pleader, ठीक है। देखो इसमें ए लगाया, इसमें एन लगाया, क्यों? क्योंकि इसमें एल एल बी मतलब ये जो है वर्ड अलग हो गया, ठीक है। Fill in the blanks with suitable indefinite article. अब इंडेफिनिट आर्टिकल मतलब होता है ए और एन। ये बोल रहा है कि जो आपको फिल इन the blanks इसमें ए और एन भरना है, तो देखो मैंने भर दिए, आप इनको पढ़ लेना, ये एक्सरसाइज है आपकी, ठीक है।